Hello my soul family, कैसे हैं आप सब? एंड I hope आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे और अपना इनर वर्क ज़रूर कर रहे होंगे जहाँ भी होंगे। मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। Thank you so much मेरे चैनल को इतना सपोर्ट करने के लिए, मेरे चैनल को इतना प्यार देने के लिए। And I am very glad कि मैं आपकी किसी भी तरीके से मदद कर पाती हूँ, चाहे वो कोई भी स्पिरिचुअल इंफॉर्मेशन शेयर करके हो या फिर कोई भी मैसेजेस जो मुझे टैरो कार्ड्स के थ्रू मिलते हैं उनको दे के हो। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो please like, share and subscribe कीजिए चैनल के लिए, ताकि आपको वो सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल सके जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट है आपके स्पिरिचुअल जर्नी में। अपने पुराने वीडियो में, मेरे प्रीवियस वीडियो में हमने ये जाना कि लाइट वर्कर्स क्या होते हैं, वो धरती पे क्यों आते हैं, और हमने ये भी जाना कि different types of light workers क्या होते हैं। अभी तक हमने divine light workers, grid workers and gate keepers, healers, transmuters और मैसेंजर लाइट वर्कर्स के बारे में जान लिया है। अगर आपने मेरे वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाइए और उन वीडियोस को देखिए ताकि आपको ये समझ में आ सके कि ये कौन से टाइप के लाइट वर्कर्स होते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं, जो कि है next type of light workers, जिनको हम कहते हैं seer, psychics and clairvoyants. So seer, psychics और क्लोवेंस लाइट वर्कर्स क्या होते हैं? ये वो तरीके के लाइट वर्कर्स हैं जो कि हमारी थ्री डी रियलिटी, हमारी फिजिकल रियलिटी, यानी हमारी आँखों की जो रियलिटी है उसके भी ऊपर देख लेते हैं। यानी कि इनका जो थर्ड आई है वो चीज़ें वो देख सकते हैं। जो हम अपने खुद की ये जो दो फिजिकल आँखें हैं उनसे जो चीज़ें नहीं देख सकते वो चीज़ें ये देख लेते हैं, अपने थर्ड आई से ये देखते हैं। बेसिकली इनका जो थर्ड आई होता है वो ऑलरेडी ओपन होता है, जिसकी वजह से इनको जो होता है बियॉन्ड, मतलब इल्यूजन के बिना, जो इल्यूजन के भी ऊपर जो सच है वो ये देख लेते हैं। ये सोल जो होती हैं, ये लाइट वर्कर्स जो होते हैं वो स्पिरिचुअली गिफ्टेड होते हैं और इन इनको पता होता है टाइम लाइंस के बारे में, और ये इनके पास में ये भी एबिलिटी होती है कि ये फ्यूचर देख सकते हैं। इंस्टेंट मैनिफेस्टर्स कहा जाता है, यानी ये कुछ भी मैनिफेस्टेशन कर सकते हैं। इनके पास इतनी पावर्स और इतने गिफ्ट्स होते हैं और इनको ये पावर्स और गिफ्ट्स इसलिए भी मिलते हैं क्योंकि ये रीडिंग्स और सर्विस देते हैं दूसरे सोल्स को, जिससे कि ये दूसरों को इंस्पायर करते हैं, उनको एम्पावर करते हैं और उनको गाइड करते हैं उनके अवेकनिंग और असेंशन जर्नी में। ये जो टाइप के लाइट वर्कर्स होते हैं ये हमारे बहुत ही बड़ा ह्यूज डिफरेंस बना रहे हैं असेंशन जर्नी में, और ये दूसरों की लाइफ में भी बहुत बड़ा ह्यूज डिफरेंस क्रिएट करते हैं। ज़्यादातर ऐसा भी हो सकता है कि ये इस टाइप के लाइट वर्कर्स जो होता है उनको ऐसा लगता है कि वो आइसोलेटेड है, ऐसा आइसोलेशन भी उनको फील हो सकता है, अकेलापन फील हो सकता है, क्योंकि ज़्यादातर इनको दूसरे लोग मिसअंडरस्टूड कर लेते हैं, क्योंकि इनके पास जो गिफ्ट है वो ईजीली कोई और नहीं समझ सकता।
ये बहुत ही चीज़ों को बहुत ही क्लियर कट देख सकते हैं, जिसकी वजह से हम इनको क्लियर सीइंग लाइट वर्कर्स भी कहते हैं। और जो मैसेजेस इनको आते हैं, वो इनको मैसेजेस ड्रीम्स में भी आते हैं। जो इनको क्लियर मैसेजेस आते हैं, वो ड्रीम्स के थ्रू इनको आते हैं। इनके अंदर ये भी एबिलिटी होती है कि ये क्लियर मैसेजेस इनको मिलते हैं टेलीपैथी के थ्रू भी बाय हियरिंग, यानी कि इनको सुनाई देते हैं क्लियर मैसेजेस टेलीपैथी के थ्रू। इनके पास ये भी एबिलिटी होती है, इनको ये मैसेजेस इनके फील, इनके सेंसेस और इनके एनर्जी सेंस करके भी मिलते हैं, यानी दूसरों के इमोशंस, दूसरों की एनर्जी को सेंस करके ये वो मैसेजेस भी रिसीव करते हैं, जिसकी वजह से इनको क्लियर फीलिंग लाइट वर्कर्स भी कहा जाता है। इस टाइप के लाइट वर्कर्स जो होते हैं वो दूसरों को बहुत आसानी से, दूसरों के इमोशंस, दूसरों की एनर्जीज़ को बहुत आसानी से रीड कर लेते हैं। इनको जो होते हैं अपने आसपास स्पिरिट्स के प्रेजेंस भी फील होता है और ये बहुत अच्छे होते हैं अपने खुद को एक्सप्रेस करने में, यानी सेल्फ एक्सप्रेशन में ये बहुत अच्छे होते हैं और इनको डिफ़िकल्टी नहीं होती खुद को एक्सप्रेस करने में दूसरों के सामने या अपने खुद के इमोशंस को एक्सप्रेस करने, मतलब बहुत आसानी से अपने आप को एक्सप्रेस भी कर देते हैं, अपने इमोशंस को एक्सप्रेस कर देते हैं। और अगर कोई इनके सामने अगर कोई दूसरी सोल है और वो अपने खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पा रही है तो वो उसकी इमोशंस को रीड आउट करके, उसकी एनर्जीज़ को रीड आउट करके उनके इमोशंस, उनके एनर्जीज़ को भी फ्रीली एक्सप्रेस कर देते हैं। तो ये होते हैं seers, psychics and clairvoyants light workers. I hope मैं आपको समझा पाई कि ये किस तरीके के लाइट वर्कर्स होते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe कीजिए चैनल को। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं कि अगर आपको मुझे कुछ भी बताना हो। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Sending you lots of love and healing light to all my soul family जो भी मेरा ये वीडियो देख रहे हैं। Take care of yourself and see you soon.